रोमी 1 उसका 28, जब उन्होंने परमेश्वर का ज्ञान को ध्यान में रखना और स्वीकार करना और अधिक उचित ना लगा, तो परमेश्वर ने भी उन्हें उनके भ्रष्ट मन के बस में छोड़ दिया कि वे अनुचित कार्य करें। आमीन। कभी कभी हमारे मुंह से जब वचन निकलता है, आज मेरा विषय है कि कैसे आप एक भविष्यवक्ता या प्रभु के वचन को कैसे ग्रहण करेगा। बहुत ही जरूरी है आप कैसे ग्रहण करते हैं, आपके जीवन उस तरह आशीष पाएंगे। आमीन। वहां पर ज्ञान का जो शब्द है एपिग्नोसिस, जिसको एक शब्द है ज्ञान, लेकिन उसका अगर वो वचन को जोड़ के हम जब पढ़ते हैं, एपी यानी ऊपर और गाइनोस्को यानी जानना, यानी जिस संडे को, रविवार को आप यहां पर आते हैं और हम आपको वचन सिखाते हैं, वो सबसे ऊपर वाला ज्ञान है, उसके ऊपर कोई ज्ञान नहीं है। वो ज्ञान आपकी जिंदगी है, वो ज्ञान को आप पकड़ लेगा, आपकी जिंदगी बदल जाएगी। अब किस तरह वो ज्ञान को पकड़ेंगे, वो एपिग्नोसिस, वो चीज को जैसे पकड़ेगा प्रभु के आशीष आपके ऊपर आएगा। मेरे मुंह से जो वचन निकल रहा है वो वचन आप पकड़ेगा, आप आशीष पाएगा। अगर आप पकड़ना नहीं चाहेगा, प्रभु क्या बोल रहा है कि आपके जो मन है, जो भ्रष्ट मन है, यानी जो विचलित मन है, उस मन में प्रभु आपको छोड़ देगा ताकि आपके मन में जो आए वो करने के लिए छोड़ देता है। जब उन्होंने परमेश्वर के ज्ञान को ध्यान में रखना, रखना जो शब्द है इको, रखना मतलब इंग्लिश में जो वर्ड है, अंग्रेजी में जो वर्ड है रिटेन, रखना, उसका चार अर्थ है, पकड़ना, रखना और उसके बाद बनने के लिए वो चीज बन जाना। यानी रखना मतलब पहले चीज है वो वचन को पकड़ना, दूसरा चीज है उसको रखना, तीसरा जो आप रखा है वही चीज आप बन जाते हैं। आमीन। What you catch, you keep it, what you kept it, you become that. आप वो चीज बन जाते हैं। जो चीज आपने पकड़ा, जो चीज आपने रखा, और वो चीज आप बन जाते हैं। अब जब यहां पर आता है, हर रोज हर संडे को जब आप वचन सुन रहा है प्रभु के दास के द्वारा, प्रभु के प्रेरित के द्वारा, आपके प्रतिक्रिया इस तरह होना चाहिए। ओके, आप जो वचन मेरे मुंह से निकल रहा है उसे स्वागत करना है, लेना है और उसको क्या करना है, ग्रहण करना है। ओके, एक वचन को जल्दी से, अब थोड़ी देर हम वचन को देखेंगे। फिलिप्पियों 3 उसका 12 में आएंगे।
यह मतलब नहीं कि मैं पा चुका हूं
या मतलब नहीं कि मैं पा चुका हूं, पौलुस लिख रहा है, या मतलब नहीं कि मैं पा चुका हूं, या पा चुका जो शब्द है लैम्बोनो, लैम्बोनो यानी ना लैम्बोनो। ओके, आगे,
या सिद्ध हो चुका हूं,
या सिद्ध हो चुका है। सिद्ध होना जो शब्द है टेलियो, यानी रीच the goal, यानी मकसद में पहुंच जाना।
पर उस पदार्थ को पकड़ने के लिए
उस पदार्थ को पकड़ने के लिए
दौड़ा चला जाता हूँ,
दौड़ा चला जाता हूं। यानी जो आत्मिक क्षेत्र है, देखो पिछले बार हमने देखा है कि आप क्या है, नई सृष्टि है, केटिस, ओके, और नई सृष्टि है। आप अपने में एक नियम है, अपने में एक लॉ है, वो हमने सीखा। और आगे आज हम सीखेंगे बहुत सारे चीज प्रभु आपके लिए रखा हुआ है। इसलिए पौलुस यहां पर लिखा है, या मतलब नहीं कि मैं पा चुका हूं या सिद्ध हो चुका हूं, यानी वो मकसद, सिद्ध मतलब मकसद में पहुंच चुका हूं, पर उस पदार्थ को पकड़ने के लिए दौड़ा चला जाता हूं जिसके लिए मसीह यीशु ने मुझे क्या कर लिया, पढ़ो,
जिसके लिए मसीह यीशु ने मुझे पकड़ा था।
पकड़ा था। मसीह यीशु ने मुझे पकड़ा, यानी कैटालंबानो, कैटालंबानो, लंबानो मतलब पकड़ना, कैटा मतलब साथ में, यानी मसीह आपको साथ में, अपने साथ में तुझे पकड़ लिया है। कैटालंबानो, कैटा मीन्स साथ, लंबानो मीन्स पकड़ना, उसका मतलब मसीह अपने साथ तुझे पकड़ लिया है। आप मसीह को पकड़ेगा, पकड़ जो है छूट सकता है। एक 5 साल का बच्चा अगर बाप को पकड़ा है, पकड़ छूट सकता है, लेकिन बाप अगर वो 5 साल के बच्चे को पकड़ा है तो पकड़ क्या है, कभी छूटेगा नहीं। आमीन। वो पदार्थ को पाने के लिए जिसके लिए मसीह यीशु ने मुझे क्या कर लिया, मसीह ने मुझे पकड़ लिया है। अब बोलेगा कोई मुझे ध्यान नहीं देता, कोई मुझे देखता नहीं, मेरा बेटा मुझे लात मारता, मेरा बेटी मुझे देखता नहीं है, कोई मुझे, मसीह का हाथ तेरे ऊपर है यार। मसीह तुझे पकड़ा हुआ है, आसमान और धरती को बनाने वाला मालिक तुझे पकड़ा हुआ है। जब तक उसका मकसद तेरे जीवन में पूरा नहीं होगा तू मर नहीं सकता है। जब तक उसका मकसद तेरे जीवन में पूरा नहीं होता तू मर नहीं सकता, क्योंकि उसने तुझे पकड़ लिया है। पहले संसार ने तुझे पकड़ा था, पहले शैतान ने तुझे पकड़ा था, अब कौन पकड़ा हुआ है? मसीह तुझे पकड़ा हुआ है। तू मर नहीं सकता, तू गिर नहीं सकता, तू झुक नहीं सकता, तू हार नहीं सकता, तू लड़खड़ा नहीं सकता। मसीह ने तुझे पकड़ लिया है। ओके, आमीन, आगे बढ़ो।
हे भाइयों, मेरी भावना यह नहीं
हाँ, फिर वो बोल रहा है, ए भाइयों मेरी भावना या नहीं
कि मैं पकड़ चुका हूं,
कि मैं पकड़ चुका है। बोल रहा कि मैं पकड़ चुका है, वो अपने आप में डाल रहा है, मैं पकड़ चुका है। ओके,
परंतु केवल यह एक काम करता हूं
परंतु केवल या ये काम करता हूं,
कि जो बातें पीछे रह गई हैं
जो बातें पीछे रह गई,
उनको भूलकर
किसी को बोलो पीछे वाली बात को छोड़ दो। पौलुस बोलता है मैं अपनी पीछे जो बात है उसे भूल कर क्या कर रहा हूं, आगे बढ़ रहा हूं। कल तक जो आपके साथ हुआ, जो बुराई आपके साथ हुआ, उसे क्या करो, भूल जाओ, आगे बढ़ो। आगे आगे 14,
निशाने की ओर दौड़ा चला जाता हूं,
निशाने की ओर दौड़ा चला जाता हूं
ताकि वह इनाम पाऊं
ताकि वो इनाम पाए
जिसके लिए परमेश्वर ने मुझे
जिसके लिए परमेश्वर ने मुझे
मसीह यीशु में ऊपर बुलाया है।
मसीह यीशु में क्या बुलाया है,
ऊपर बुलाया।
ऊपर बुलाया है, स्वर्ग की ओर बुलाया है, ऊपर रहने के लिए बुलाया है। अब मैं नीचे नहीं रहूंगा, ऊपर ही रहूंगा, यानी विजेता में रहूंगा। आगे आगे पढ़ो।
हम में से जितने सिद्ध हैं,
हम में से जितने सिद्ध है, यानी वो मकसद में पहुंच चुका। सिद्ध जो शब्द है टेलियो मतलब मकसद में पहुंच गया है।
यही विचार रखें।
यही विचार रखे, यानी विचार रखना मतलब फ्रोनियो, फ्रोनियो मतलब एक विचारधारा को पकड़ लेना, एक विचारधारा को पकड़ लेना, यानी एक मनोवृत्ति। That's an attitude. That's an attitude. Keep an attitude of winning attitude, of staying up, not coming down, not a loser. You cannot lose. You cannot go down. You cannot fall. You cannot be defeated. Amen. आगे।
और यदि किसी बात में तुम्हारा और ही विचार हो तो परमेश्वर उसे भी तुम पर प्रकट कर देगा।
हाँ, आमीन। ओके, आगे।
इसलिए जहां तक हम पहुंचे हैं
जहां तक हम पहुंचे हैं
उसी के अनुसार चलें।
उसी के अनुसार चले। जो शब्द वहां पर अनुसार चले, it's English meaning is adhere to it, यानी उससे जुड़े रहो, उससे जुड़े रहो। जहां तक तू चले हैं, जहां तक तू पहुंचा है, उससे जुड़े रहो, यानी आगे बढ़ते रहो। जो मनोवृत्ति रखा है उससे जुड़े रहो। That attitude, keep that attitude. जो मनोवृत्ति रखा है, जो एटीट्यूड तेरे पास है, उसे बना के रखो। एक विचारधारा जो तू पकड़ा कि तू हार नहीं सकता, उसे पकड़ के रखो, उसे पकड़ के रखो, उसे जाने मत दो। आगे पढ़ो।
हे भाइयों, तुम सब मिलकर मेरी सी चाल चलो।
हाँ हाँ, रुक जाओ वहां पर। पौलुस एक बड़ा चीज को सिखा रहा है यहां पर। यहां पर क्या बोल रहा है कि जीत का एटीट्यूड रखो, जीत का मनोवृत्ति रखो, अपने आप में ये बसा लो, आपके मन में ये बसा लो कि मैं हार नहीं सकता, मैं गिर नहीं सकता, मैं झुक नहीं सकता, मैं पिछले बातों को भूल कर मैं आगे बढ़ा चला जा रहा हूं। पौलुस क्या बोल रहा है कि प्रभु ने मुझे, ये प्रभु यीशु मसीह ने, परमेश्वर ने मुझे प्रभु यीशु मसीह के द्वारा क्या कर लिया, जिस चीज के लिए पकड़ लिया उस चीज के लिए मैं आगे बढ़ता चला जा रहा हूं। आमीन। उसके आगे लेकिन एक बड़ा चीज को वो लिख रहा है, ए भाइयों तुम सब मिलकर मेरी सी चाल चलो। अंडरलाइन कर लो, मेरी सी चाल चलो। कितने लोग सुन रहा है? यहां पर पौलुस इतनी बड़ी बात बोल रहा है, जीत की इतनी बात बोल रहा है, और आगे बोल रहा है, ए भाइयों तुम सब मिलकर मेरी सी चाल चलो। यीशु की चाल नहीं, मेरी सी चाल चलो। That word out there is सिमिटोस। सिम मतलब विथ, मिटोस मतलब इमिटेट, यानी नकल करना, यानी मेरी नकल करना। आमीन। ए भाइयों तुम सब मिलकर, तुम सब मिलकर, तुम सब मिलकर क्या करो? मेरी से चाल चलो, मेरी से चाल चलो। सिम मिटोस, सिम मिटोस यानी सिम मतलब साथ में, मिटोस मतलब नकल करना, इमिटेट। आमीन। और उन्हें आगे बढ़ो,
और उन्हें पहचान रखो,
और उन्हें पहचान रखो
जो इस रीति पर चलते हैं,
जो इस रीति पर चलते हैं। आगे,
जिसका उदाहरण तुम हम में पाते हो,
जिसका उदाहरण तुम हम में पाते हैं। आगे,
क्योंकि बहुत से ऐसी चाल चलते हैं
क्योंकि बहुत से ऐसे चाल चलते हैं।
जिनकी चर्चा में मैंने तुमसे बार बार की है, और अब भी रो रो कर कहता हूँ कि वे अपनी चाल चलन से मसीह के क्रूस के बैरी हैं।
मसीह के क्रूस के बहरी है।
उनका अंत विनाश है,
उनका अंत विनाश है, यानी जिसके ऊपर पिता नहीं है उसके अंत विनाश है। आगे,
उनका ईश्वर पेट है।
उनका ईश्वर पेट है। पेट, पेट मतलब जो कुछ वो करते हैं खाली पेट के लिए कर रहे हैं। आगे,
वे अपनी लज्जा की बातों पर घमंड करते हैं
वे अपनी लज्जा की बातों पर घमंड करते हैं
और पृथ्वी की वस्तुओं पर मन लगाए रहते हैं।
नहीं, पृथ्वी की वस्तु नहीं होगा, पृथ्वी जैसे सोचते हैं। एपिजियोस, एपिजियोस यानी earthly, they think like earth. पृथ्वी जैसा सोचता है। हमें पृथ्वी जैसा सोचने के लिए हमें बुलाया नहीं, स्वर्ग जैसे सोचने के लिए हमें बुलाया है। पृथ्वी जैसा सोचेगा तो पृथ्वी जैसा बन जाएगा, लेकिन तुझे पृथ्वी जैसे सोचने के लिए तो मसीह यीशु ने तुझे पकड़ा नहीं है। हालेलुया। स्वर्ग की सोच सोचकर स्वर्ग जैसा इस संसार में जीने के लिए तुझे बुलाया है। इसलिए यीशु बोलता है जैसा वह है मैं भी हूं। कहां पर? इस धरती पे, अभी इस वक्त। ओके, आगे।
पर हमारा स्वदेश स्वर्ग पर है,
हमारा स्वदेश कहां पर है?
स्वर्ग पर है।
स्वर्ग पर है। Our citizenship is in heaven. Citizenship हमारा यहां नहीं है। उससे क्या फर्क पड़ता है? उससे बहुत फर्क पड़ता है। यहां पर जो होता है आपको लपटेगा नहीं। यहां पर रोग है, आप बिना रोग से रह सकते हैं। स्वर्ग में कोई रोग नहीं है। तू स्वर्ग का नागरिक है। क्योंकि मैं स्वर्ग का नागरिक है, धरती में जो चल रहा है मुझे लपटेगा नहीं, मुझे पकड़ नहीं सकता है, मुझे जो है हरा नहीं सकता है, क्योंकि मैं स्वर्ग के वासी हूं। हमें जो अमेरिकन एम्बेसडर भारत में है, भारत में जो परेशानी है उसके ऊपर क्या नहीं कर सकता है? हावी नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि वो अमेरिकन एम्बेसडर है, स्वर्ग के नागरिक है। यहां पर जो हो रहा है आपको पकड़ के हरा नहीं सकता है। अपने सिर के ऊपर हाथ रख के बोलो मैं स्वर्ग का नागरिक है, मैं स्वर्ग जैसा जीऊंगा, मैं स्वर्ग जैसा चलूंगा, स्वर्ग की जिंदगी मेरी जिंदगी, यानी पिता पुत्र पवित्र आत्मा की जिंदगी मेरी जिंदगी। जैसा यीशु है मैं भी है इस धरती में, जैसा यीशु चल रहा है मैं चलूंगा, जैसा यीशु के जीवन में बिना कोई रोग है मेरे जीवन में भी बिना रोग होगा, जैसे यीशु हार नहीं सकता मैं हार नहीं सकता, क्योंकि मैं स्वर्ग का नागरिक हूं। आमीन।
पर हमारा स्वदेश स्वर्ग पर है और हम एक उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के वहां से आने की,
प्रभु यीशु मसीह को वहां से आने की
बाट जो रहे हैं,
बाट जो रहे हैं। The word is apikdektomai. That word is three word together. तीन शब्दों का मेलन है, मिला हुआ शब्द है अपिकडेक्टोमाई। अपो से बाहर, इक से बाहर, डेक्टोमाई यानी स्वागत, welcome. अपो बाहर, आउट ऑफ, एक आउट ऑफ से बाहर, डेक्टोमाई यानी स्वागत करना। यानी सुनो, वहां पर लिखा है, क्या लिखा है? पर हमारा स्वदेश स्वर्ग पर है, हम एक उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह का क्या जो है,
बाट जो रहे हैं।
आने का बाट जो रहा है। वो शब्द जो आने का बाट जो रहा है, अपिडेक्टोमाई, वो परुसिया नहीं है। परुसिया मतलब स्वर्ग से यीशु मसीह वापस आएगा, वो शब्द नहीं इस्तेमाल किया वहां पर। इस स्वर्ग की बात नहीं हो रहा है यहां पर। वहां से ये यीशु मसीह का क्या है, बात जो रहा है। कहां से बात जो रही है, क्या बात बोल रहा है? यीशु मसीह स्वयं कहा है कि मैं तुझे कभी छोड़ूंगा नहीं, जगत के अंत तक मैं तेरे साथ रहूंगा। उसका मतलब किसका बात जो रहा है? अब जो यीशु मसीह जो है तेरे अंदर है, लेकिन तू जब यीशु से इतना प्यार करने लग जाएगा, यीशु के साथ इतना चलने लग जाएगा, और तू स्वर्ग का नागरिक बन के जैसे चलने लगेगा, जो यीशु तेरे अंदर है वो बाहर प्रकट होने लग जाएगा, बाहर प्रकट होने के लिए लग जाएगा। तू यीशु को देखने लग जाएगा। कैसे देखेगा? इस आंखों से देखने लग जाएगा। तू देखने लग जाएगा, एक रूप के समान तेरे सामने वो खड़ा हो जाएगा। पौलुस बोलता है कि उस रात यीशु मसीह मेरे सामने खड़ा हो गया। अपिडेक्टोमाई, यानी जैसे तू यीशु से प्रेम करने लग जाएगा, प्यार करने लग जाएगा, यीशु स्वयं तुझे दर्शन देने लग जाएगा, तेरे सामने खड़ा हो जाएगा। और कुछ होने वाला, आगे पढ़ो क्या होने वाला, वो होगा तो क्या होगा, देखो आगे पढ़ो।
वह अपनी शक्ति के उस प्रभाव के
वहां पर शक्ति आ रहा है, जैसे यीशु प्रकटीकरण दे रहा है, यीशु पर्दा हटा रहा है, यीशु तेरे अंदर से बाहर निकल कर आ रहा है। वो क्या कर रहा है? वो अपने शक्ति के प्रभाव से,
अनुसार जिसके द्वारा वह सब वस्तुओं को
प्रभाव के अनुसार जिसके द्वारा वह सब वस्तुओं को
अपने वश में कर सकता है,
अपने बस में कर सकता है,
हमारी दीनहीन देह का
हमारी दीनहीन देह का रूप बदल रहा है।
रूप बदलकर
मेटास्किमाइसो, meta means with, स्किमाइसो means appearance, form, यानी बाहर का ढांचा, यानी रूप, बाहर का ढांचा।
यानी जैसे प्रभु बाहर प्रकट हो रहा है, तेरा रूप बदल रहा है, तेरा रूप बदल रहा है, रूप बदल रहा है, तेरा ढांचा बदल रहा है, तेरा शरीर का ढांचा बदलने वाला है, तेरा रूप बदलने वाला है। एक समय आएगा तेरा बाहर का शरीर का ढांचा बदल जाएगा। फिलिप्पुस के साथ ही हुआ, क्या हुआ? वो क्या हुआ? उठा लिया गया, उठा लिया गया। समय आएगा कलीसिया जो है, कलीसिया के एक एक लोग हैं, इतना महिमा में भर जाएगा। तेरे को गाड़ी नहीं, यहां से पूना जाने के लिए तेरे को गाड़ी नहीं, प्रभु तेरे को उठा लेगा। एक पल में तू यहां पर रहेगा, दूसरा पल में तू पूना में रहेगा, क्योंकि तेरा बाहर का ढांचा बदल रहा है। प्रभु से प्रेम करने लग जाओ, प्रभु के साथ चलने लग जाओ। सोना चांदी सारे चीज तेरे पीछे आएगा, लेकिन इससे प्यार मत करो। यीशु से प्यार करने लग जाओ, मसीहा से प्यार करने लग जाओ। वो तेरे वहां पर लिखा, क्या लिखा आगे पढ़ो। हमारे दीन इन देह को रूप बदल कर,
इन देह का रूप बदलकर अपनी महिमा की देह के अनुकूल बना देगा,
वाह, अपनी महिमा की देह के अनुकूल, यानी अपनी महिमा में शरीर के अनुकूल क्या कर देगा?
देह के अनुकूल बना देगा।
देह के अनुकूल बना देगा, देह के अनुकूल अनुकूल बना देगा। यानी आपके क्या, आपके कौन से शरीर को, दीन देह को क्या करेगा वो? रूप बदलकर, मेटास्किमाइसो, यानी बाहर का रूप, यानी बाहर का ढांचा और रूप बदल कर वो क्या करेगा? उसकी महिमा, अभी जो यीशु मसीह जो है महिमा देह में उसके अनुकूल बना देगा। यानी सिममॉर्फाइसो, सिममॉर्फाइसो, सिम मतलब अगेन साथ, मॉर्फो मीन्स फॉर्म, यानी आउटवर्ड अपीयरेंस, नेचर, कैरेक्टर, यानी तेरा सब कुछ वो बदल कर, जैसा यीशु मसीह का शरीर है इस वक्त, जी उठने का जो शरीर है वैसा शरीर में तुझे बदल डालेगा। यीशु मसीह जी उठने के बाद जो शरीर था वो अलग शरीर था। यीशु मसीह मरते समय जो शरीर था वो अलग शरीर था। जी उठने के बाद जो शरीर था महिमा से भरा हुआ शरीर था। बाइबल बोल रहा है कि वह तेरे क्या है, दीन शरीर को बदलकर अपनी महिमा का शरीर में क्या करेगा, वो बदल डालेगा। सिर के ऊपर अपने ऊपर हाथ रख के बोलते रहो, मैं स्वर्ग का नागरिक हूं, मैं स्वर्ग के स्टाइल में चलूंगा, स्वर्ग का जैसा बोली होगा, स्वर्ग का जैसा मैं देखूंगा, स्वर्ग का जीव मेरे अंदर आ गया, स्वर्ग का पवित्र आत्मा का शरीर मेरे आत्मा एक हो गया है, अब मैं अलग नहीं हूं, स्वर्ग के आत्मा के साथ मेरा आत्मा एक हो गया है। बोलो मेरा दीन शरीर को वो बदल रहा है अपने महिमा के रूप में, अपने महिमा के ढांचा में, अपने महिमा के चरित्र में वो बदल रहा है। मैं यीशु के रूप धारण कर रहा है, मसीहा के शरीर का रूप धारण कर रहा है, सिमॉर्फाइसो यानी साथ में रूप धारण कर रहा है। उसका जो जी उठने के बाद जो शरीर है वो शरीर महिमा से भरा हुआ था, महिमा से भरा हुआ था। जिस शरीर में जब वो गाड़ा गया कब्र में रख दिया। वो शरीर जो था पूरा खून से लथपथ, घाव से लथपथ। जब जी उठा, एक भी घाव नहीं, क्या हुआ? महिमा से वो भर गया। सिमॉर्फाइस, यानी उसके जो शरीर है, उसका जो महिमा का शरीर है, वही महिमा का शरीर मैं धारण कर रहा हूं। आमीन। जब यीशु मसीह आएगा, यीशु मसीह शैतान को कैसे हराएगा मालूम है? सांस, the breath of his mouth. When Jesus is going to come, he is going to defeat the enemy with the breath of his mouth. And you know what's the breath of his mouth? वो सांस कौन है जिसके द्वारा परमेश्वर यीशु मसीह शैतान को अपने पांव तले कर देगा? वो सांस कौन है? You are that breath. You know what the spirit is called in Unani word में spirit को क्या बोलते हैं मालूम है? न्यूमा। वही वर्ड को यूज किया है। बोला है कि जब यीशु मसीह आएगा वो अपने सांस से, अपने मुंह के सांस से शैतान को हराएगा। और न्यूमा किसको कहा गया मालूम है? Holy Spirit. Pneuma, your spirit is also called pneuma. You know the church is called pneuma, you are called pneuma. तो प्रभु यीशु मसीह अपने सांस के द्वारा शैतान को हराएगा, मतलब वो आएगा, उसके बाद बादलों में आएगा, फूकने लग जाएगा, चारों साइड फूकने लगेगा। नहीं, तू उसका सांस है। You are the pneuma. Through you is going to defeat the devil, is going to put the devil under his feet. तेरे द्वारा कलीसिया इतना महिमा में पहुंच जाएगा। कलीसिया परमेश्वर का सांस है, तेरे द्वारा शैतान उसके पांव तले जाएगा, तुझे महिमा से खड़ा करेगा। बहन, तू महिमा के लिए बनाया गया। मेरी बहन, मेरे भाई, तू महिमा के लिए बनाया गया। तू ये रुगे ने तू लाल नहीं है। यो कल न्यूमा। और देखो शुरुआत में ही देखो, आदम को बनाया, सारा ढांचा दिया, वैसे का वैसे था। फिर उसने क्या किया? केवल क्या किया? जीवन का सांस उसके अंदर गया, उसकी आत्मा उसके अंदर गया और वो जीवित प्राणी बन गया। जब जीवन का सांस गया, वो जीवित प्राणी बन गया। ओ हालेलुया। मेरी कलीसिया सुन मेरी बात को गौर से, तू वो सांस है। You are the pneuma of God. तू वो सांस है जिसके द्वारा यीशु मसीह जब बादलों में आएगा, कलीसिया इतना महिमा में भर जाएगा कि तेरे द्वारा शैतान गिरने लगेगा, तेरे द्वारा शैतान कटने लगेगा, तेरे द्वारा शैतान हारने लगेगा, तेरे द्वारा शैतान भागने लगेगा। तब प्रभु स्वर्ग में पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा, पिता अपने बेटे से बोलेगा, जा, तेरे पत्नी जो है तैयार हो गया, यानी कलीसिया तैयार हो गया, उसे वापस लेकर आ।